Hello friend, electrical life में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम discuss करेंगे Basic electrical के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि jb Gupta की बुक से लिया गया है। और आपको अब jb Gupta की बुक का solution डेली मिलेगा और जब तक कि आपका uppcl je का एग्ज़ाम ख़त्म नहीं हो जाता। तो uppcl के जितने भी मतलब स्टूडेंट है वह सब लोग मतलब शेयर कर दीजिए सबके पास कि सबके पास पहुंच जाए। जितने भी प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको बहुत I think feedback भी मुझे अच्छा मिलेगा इसका, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है वो बहुत अच्छे हैं। अगर इसका सॉल्यूशन आपको अच्छे फॉर्म में प्रोवाइड किया जाए तो प्लीज़ आप सबके पास शेयर करो और चैनल को Subscribe भी जरूर करो। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है, superposition theorem is not applicable for. तो क्वेश्चन ही पूछ लिया कि जो सुपरपोजिशन थ्योरम होती है वो किसके लिए अप्लीकेबल नहीं होती है। क्या अगर वोल्टेज कैलकुलेट करते हैं तो अप्लीकेबल नहीं होगी? नहीं, वोल्टेज कैलकुलेशन के लिए अप्लीकेबल होती है। बाईलेटरल एलिमेंट के लिए, तो बाईलेटरल एलिमेंट के लिए भी अप्लीकेबल होती है। थर्ड आपका है पावर कैलकुलेशन। तो यही एक ऑप्शन ऐसा है कि पावर कैलकुलेशन में जब भी अगर बात करेंगे तो सुपरपोजिशन थ्योरम अप्लीकेबल नहीं होगी। ठीक है, तो पैसिव एलिमेंट के लिए भी अप्लीकेबल होती है। ठीक है, इन सब एलिमेंट के बारे में मैंने अलग से एक वीडियो सेपरेट बनाया है, आपको पता चल जाएगा कि वोल्टेज सोर्स क्या है, करंट सोर्स क्या है, बायलेटरल एलिमेंट क्या होता है, पैसिव एलिमेंट क्या होता है, सब मैंने बनाया है, आप उसको देख लीजिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, which of the following theorem is not applicable for both linear and non linear circuit. तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि इनमें से कौन सी थ्योरम है जो लीनियर और नॉन लीनियर के लिए अप्लीकेबल होती है। तो सुपरपोजिशन, थेवेनिन, नॉर्टन या नन ऑफ these. तो आपकी जो तीनों यह थ्योरम है ना, यह लीनियर के लिए अप्लीकेबल होती है, जबकि नॉन लीनियर सर्किट के लिए अप्लीकेबल नहीं होती है। तो आपसे पूछा है कि कौन सी है जो दोनों के लिए अप्लीकेबल है, तो इसका जो आंसर है वह नन ऑफ these, यानी जो फोर्थ ऑप्शन है वो सही होगा। यानी कोई भी थ्योरम जो है इसमें जो दी गई है ऑप्शन में कोई भी सही नहीं है। तो फिर अप्लीकेबल कौन सा होता है? तो आपने सुना होगा KCL, सुना होगा KVL, सुना है। KCL मतलब Kirchhoff current law and KVL मतलब किरचॉफ वोल्टेज लॉ। तो यह दोनों जो होता है अप्लीकेबल होता है लीनियर के लिए भी एंड नॉन लीनियर के लिए भी। तो याद रहे KCL, KVL। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है आपका, और ये जो नेटवर्क के क्वेश्चन है इनको बहुत ध्यान से समझिएगा, और आप वीडियो को देख रहे हैं अगर तो पूरा एंजॉय कीजिए अब क्वेश्चन को सॉल्व करने में, और पूरा माइंड एकदम लगाइए, आपको बहुत मजा आने वाला है। चलिए तो क्वेश्चन क्या है, in the circuit shown in figure what will be the value of current I through the voltage source when V बराबर 4 वोल्ट। अब देखिए इस जो आई ये दिया है आई, इस आई का मान क्या होगा जब V बराबर 4 वोल्ट होगा। ठीक है, तो बस इतना आप देख लो। अब फिगर को ध्यान से देखो कि इसमें क्या क्या लगा हुआ है। एक 2 एम्पियर का करंट सोर्स है, एक 4 वोल्ट का वोल्टेज सोर्स है, एक 4 ओम का रेजिस्टेंस है जो कि सीरीज में कनेक्टेड है 2 एम्पियर के, और एक 2 ओम का रेजिस्टेंस है जो कि वोल्टेज के पैरेलल में कनेक्टेड है। तो एक चीज़ अब नोट कीजिएगा आप कि अगर एक करंट सोर्स के सीरीज में रेजिस्टेंस का कोई मतलब नहीं होता, इसका मतलब कि जितनी करंट 2 एम्पियर की है उतनी ही, मतलब जैसे 2 एम्पियर है तो 2 एम्पियर इस 4 ओम से ही फ्लो होगी। अगर एक वोल्टेज सोर्स के पैरेलल में रेजिस्टेंस है तो उस पैरेलल रेजिस्टेंस के अक्रॉस भी उतना ही वोल्टेज होगा जो वह था। ठीक है, जैसे 4 वोल्ट है तो इस 2 ओम के अक्रॉस भी कितना वोल्टेज होगा, 4 वोल्ट ही होगा। क्यों 4 वोल्ट होगा? क्योंकि जो यह वोल्टेज सोर्स है, यह वोल्टेज सोर्स आपका एक आइडियल वोल्टेज सोर्स है। अब आइडियल वोल्टेज सोर्स, एक आइडियल वोल्टेज सोर्स का जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है वह 0 होता है। तो आप देखोगे कि यहाँ से लेके यहाँ तक कोई रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, एक वोल्टेज सोर्स का रेजिस्टेंस जो होता है वह सीरीज में होता है और मिनिमम होता है प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स का। तो यह वोल्टेज सोर्स जो आपको 4 वोल्ट दिख रहा है, इसके सीरीज में कोई रेजिस्टेंस आपको यहाँ से यहाँ तक दिख रहा है नहीं है। अगर नहीं है तो यह कैसा वोल्टेज सोर्स हो गया, एक आइडियल वोल्टेज सोर्स हो गया। एक आइडियल वोल्टेज सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस 0। पॉइंट नोट कर रहे हैं ना, एकदम नोट करते चलिए। चलिए तो देखिए फिर अगर इसका इंटरनल रेजिस्टेंस 0 हो गया तो यहाँ पे 4 वोल्ट होगा, क्लियर, 4 वोल्ट होगा। तो इसमें अगर 4 वोल्ट है तो इस ब्रांच में करंट कितनी आएगी, क्योंकि वोल्टेज तो 4 वोल्ट है, आर भी आपको पता है 2 ओम है, तो आई का मान क्या होगा, ओम लॉ से, ओम्स के नियम से V upon R, V का मान है 4 एंड are का मान है 2, तो मिल जाएगा आपको 2 एम्पियर। यानी इस ब्रांच में कितनी करंट फ्लो हो रही है, इस ब्रांच में आपको 2 एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है। ठीक, इस करंट सोर्स से कितनी करंट जा रही है, 2 एम्पियर जा रही है। 2 एम्पियर गई, दो पार्ट में डिवाइड होना था, आई में और ये इसमें दो पार्ट, दो रास्ते थे ना इसके पास, इधर जाना था इधर जाना था। ठीक है, तो जैसे ही गई तो 2 एम्पियर यहीं से यहीं मूव होके वापस आ गई। इधर कितनी करंट गई, अरे भाई 2 एम्पियर थी, 2 एम्पियर ये 2 एम्पियर गई, 2 एम्पियर इधर ही आ गई, तो इधर कितनी जाएगी, 0। इधर कितनी करंट गई, 0 एम्पियर। तो आंसर जो आपका होगा वह 0 एम्पियर होगा। ठीक है, तो एकदम पॉइंट नोट है ना आपको कि कैसे कैसे 0 हुई। 2 एम्पियर थी, इस ब्रांच में भी 2 एम्पियर थी, यहाँ से 2 एम्पियर गई, 2 एम्पियर, इधर कितनी जाएगी, केसीएल से फॉलो कर लो ना, केसीएल से 2 आउटगोइंग करंट एक इनकमिंग करंट ऐड कर दो, बराबर दोनों का सम क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो 2 बराबर 2 प्लस 0 तभी तो होगा 2 बराबर 2। ठीक है, तो आपका आंसर जो होगा वह 0 होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें Next question, in the circuit shown what is the value of the current I। देखिए इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है, एकदम ध्यान से समझिए इसमें क्या क्या लगा हुआ है। इसमें आपकी एक 8 वोल्ट की बैटरी लगी हुई है और यह जो 8 वोल्ट की बैटरी है यह भी कैसी है आपकी, यह भी आपकी आइडियल है। आइडियल है क्यों आइडियल मैंने बोला, क्योंकि इसके पैरेलल वो सॉरी इसके सीरीज में कोई भी रेजिस्टेंस कनेक्टेड नहीं है। ठीक है, चलिए एक एम्पियर का करंट सोर्स है, इस 1 एम्पियर के करंट सोर्स में के सीरीज में 2 ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, कोई मतलब नहीं है, 1 एम्पियर तब भी फ्लो होगी, रेजिस्टेंस कितना भी बढ़ा दो सीरीज में करंट के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। याद रहे, एक करंट सोर्स के सीरीज में रेजिस्टेंस का मान चाहे जितना बढ़ा दो, करंट के ऊपर किसी भी प्रकार का इफेक्ट नहीं होगा। चलिए एक और लगा है आपके पास 2 वोल्ट का वोल्टेज सोर्स और इसके सीरीज में रेजिस्टेंस लगा हुआ है 2 ओम का। चलिए ये तो प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स हो गया भाई, क्लियर है। चलिए तो ऐसे क्वेश्चन को जब भी देखो ना तो एक पॉइंट आप ये डिसाइड कर लो, ये पॉइंट जो है इसको एज्यूम कर लो आप कि यह क्या है, एक नोड है और यहाँ का वोल्टेज आप मान लिए V है। नोड किस पॉइंट को कहते हैं, एक ऐसा पॉइंट जहाँ पे दो या दो से अधिक ब्रांचेज कनेक्टेड होती हों, वह पॉइंट आपका नोड कहलाता है। तो यह पॉइंट आपका नोड है, क्यों? क्योंकि एक ब्रांच, दो ब्रांच, तीन ब्रांच कनेक्ट हो रही हैं, तो यह पॉइंट आपका नोड हो गया। चलिए यहाँ का वोल्टेज मैंने एज्यूम कर लिया V। ठीक, अब देखिए इस पॉइंट पे आप क्या लगा दो, KCL लगा दो। क्लियर? KCL कैसे लगाएंगे, 1 एम्पियर की करंट यहाँ से जा रही है, I ampere की करंट यहाँ से जा रही है, तो नीचे से कितनी करंट जाएगी पता कर लेते हैं भाई कितनी जाएगी, V upon I, V upon R, sorry V upon R जाएगी करंट, क्योंकि यहाँ की करंट जो होगी, क्योंकि यहाँ तो 1 एम्पियर पता है, यहाँ की I ampere पता है, लेकिन यहाँ की आपको नहीं पता है, तो करंट कैसे निकालते हैं, V बटे आर से, ओम के नियम से V बटा आर होता है ना। क्लियर रहे एकदम, पॉइंट याद रखना। चलिए एक चीज़ और, करंट की डायरेक्शन किधर है, करंट की डायरेक्शन नीचे की तरफ है। करंट की डायरेक्शन अगर नीचे की तरफ है तो इसका मतलब ये जो वोल्टेज सोर्स है माइनस एक प्लस, इसका मतलब करंट नीचे की तरफ जा रही है, तो यानी पॉजिटिव टर्मिनल से बाहर निकल रही है। ध्यान से देखना, पॉजिटिव टर्मिनल से बाहर से निकल रही है। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं, KCL लगाओ। KCL में क्या होता है कि किसी नोड पर जाने वाली धाराओं का योग बराबर उस नोड से दूर जाने वाली धाराओं का योग बराबर होता है, यही ना। चलिए नोड के पास कितनी करंट जा रही है, 1 एम्पियर एंड I ampere, तो 1 प्लस आई बराबर, यहाँ आपने V assume किया हुआ है तो V plus होगा कि माइनस होगा, देखो प्लस होगा कि माइनस होगा, जब करंट यहाँ से ऐसे जाती है, जैसे इसकी पोलरिटी पॉजिटिव यहाँ होता निगेटिव होता तब तो माइनस करते हैं हम, ठीक है, लेकिन जब पोलरिटी आपको इंटरचेंज यानी करंट की डायरेक्शन भी नीचे की तरफ है, पोलरिटी भी उसी के अकॉर्डिंग है, तो प्लस हो जाएगा। क्या होगा, प्लस हो जाएगा। तो प्लस 2 बटे के 2, ठीक है, कैसे आया क्लियर है। यहाँ आपने V assume किया, यहाँ से 2 आपको मिल गया, ये रेजिस्टेंस ये तो दिया था, ये 2 वोल्ट था, इसको भी जोड़ लेंगे हम, क्योंकि भाई 2 वोल्टेज ये तो V assume किए हैं और 2 वोल्टेज सोर्स, मतलब कि 2 वोल्ट का वोल्टेज सोर्स कनेक्टेड है। चलिए इस V का मान क्या होगा, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो 8 वोल्ट की बैटरी है, यहाँ से लेके यहाँ तक कोई रेजिस्टेंस है नहीं है, तो हम कहेंगे इस V का मान कितना होगा, 8 वोल्ट के बराबर होगा। इस V का मान क्या होगा, 8 वोल्ट के बराबर होगा। तो इस V की जगह हम 8 वोल्ट को पुट कर देंगे, तो 1 प्लस I बराबर V मतलब 8 प्लस 2 बटे के 2, तो 8 और 2 कितना होगा 10, और 10 को जब 2 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 5। तो 1 प्लस आई बराबर 5, तो आई बराबर कितना होगा 4 एम्पियर, 4 एम्पियर। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, आंसर आपका आ जाएगा 4 एम्पियर आ जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को लाइक करते चलिए, Subscribe जरूर करिए और share भी करते चलिए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात अगर हम करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया आपके सामने, बट इसको सॉल्व करना ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपको बहुत सी चीज़ें नई मिलने वाली हैं, तो पॉइंट को नोट करते चलिएगा। चलिए क्वेश्चन क्या है, in the network shown below what is the current I in the direction shown, यानी जो डायरेक्शन शो की गई है इस डायरेक्शन में करंट I की वैल्यू क्या होगी, इंपॉर्टेंट। चलिए अब देखते हैं, अब यहाँ से हम क्या करते हैं ना, आप सुपर पोजिशन थ्योरम को बढ़िया से एकदम पढ़ लो। अब जितने क्वेश्चन मिलेंगे ज़्यादातर हम उसको सुपर पोजिशन थ्योरम से लगाएंगे। ठीक है, चलिए तो देखिए आपके पास दो वोल्टेज सोर्स है। Superposition theorem applicable when source connected more than one. ठीक है, जब भी सोर्स आपका मोर देन वन यानी एक से अधिक सोर्स कनेक्टेड होंगे तभी आप सुपर पोजिशन थ्योरम अप्लीकेबल कर सकते हो। ठीक है, तो देखिए एक 10 वोल्ट की बैटरी लगी हुई है, एक 10 एम्पियर का करंट सोर्स लगा हुआ है। चलिए अब बात करते हैं हम, ध्यान से सुनिएगा कि सुपर पोजिशन थ्योरम में हम क्या करते हैं कि जब दो वोल्टेज सोर्स लगा होता है तो एक वोल्टेज मतलब कि दो वोल्टेज सोर्स लगा हो या दो सोर्स लगा हो, तो उसमें से पहले एक को क्या करते हैं एक्टिव, एक को एक्टिव एंड सेकेंड को क्या करेंगे इनएक्टिव, इनएक्टिव, इनएक्टिव। देखिए एक्टिव का मतलब हो गया कि एक के द्वारा हम देखेंगे कि किसी भी ब्रांच में कितनी करंट फ्लो हो रही है, सिर्फ एक सोर्स के कारण, दूसरे को नेग्लेक्ट कर देंगे। फिर जिसको एक्टिव किए थे अब उसको क्या करेंगे डीएक्टिवेट, उसको डीएक्टिवेट कर देंगे। फिर जो हमारा डीएक्टिवेट था उसको क्या कर देंगे हम एक्टिवेट कर देंगे, उसे एक्टिवेट कर देंगे। फिर उसके द्वारा हम देखेंगे कि हर ब्रांच में कितनी करंट फ्लो हो रही है।
फिर जो पहले सोर्स के कारण करंट की डायरेक्शन थी और जो दूसरे सोर्स के कारण करंट की डायरेक्शन होगी, अगर दोनों सेम डायरेक्शन में होंगी तो ऐड हो जाएगा, अगर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में होंगे तो माइनस हो जाएगा। यानी बड़े वाले जो भी करंट होगी, वोल्टेज होगा, उससे माइनस कर देंगे छोटे वाले को। ठीक है, इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। चलिए अब हम क्या करते हैं, इसमें से पहले एक के द्वारा देखते हैं। तो कौन सा हम एक्टिवेट करना चाहते हैं। चलिए हमने कह दिया कि हम 10 एम्पियर को एक्टिवेट करना चाहते हैं। अगर हमने 10 एम्पियर को एक्टिवेट कर दिया तो हमें 10 वोल्ट को क्या करना पड़ेगा, डीएक्टिवेट करना पड़ेगा। तो इसको डीएक्टिवेट हम कब कर सकते हैं, यानी कि इसको डीएक्टिवेट अगर हमें करना हो तो हम कैसे करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, पॉइंट नोट करिएगा। एक वोल्टेज सोर्स को डीएक्टिवेट करने के लिए या फिर जीरो करने के लिए उसको शॉर्ट किया जाता है। क्या किया जाएगा, शॉर्ट किया जाएगा। जब भी शॉर्ट करेंगे तब वोल्टेज का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यानी जिस टर्मिनल को हमने शॉर्ट कर दिया वह टर्मिनल के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वह क्या होगा, जीरो होगा। अब देखिए पॉइंट यहाँ से नोट कीजिएगा, यह शॉर्ट हो गया तो यहाँ का वोल्टेज क्या हो गया, जीरो। अब इसके पैरेलल में जितनी भी ब्रांचेस होंगी ना वह भी क्या हो जाएंगी, शॉर्ट हो जाएंगी। ठीक है, तो किसी भी मतलब कि जब भी बात करो आपकी जिसकी भी मतलब जो कोई भी वोल्टेज सोर्स हो या कोई भी ब्रांच हो, अगर वह शॉर्ट होता है तो उसके पैरेलल में जो भी ब्रांच होगी वह क्या हो जाएगी, शॉर्ट हो जाएगी। तो यह 1 ओम भी क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। चलो भाई इसको भी हमने शॉर्ट कर दिया, शॉर्ट कर दिया तो इतने का खेल खत्म, यहाँ से यहाँ तक बस, मतलब इतना आपको मिलेगा, इतनी सर्किट आपको दिखनी चाहिए, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। तो इस 10 एम्पियर से जो करंट फ्लो होगी यह दो पार्ट में डिवाइड होगी। देखो यहाँ से 10 एम्पियर आई, 1 ओम में जाएगा एंड 4 ओम में जाएगा, यही तो 1 ओम में जाएगा और 4 ओम में जाएगा। अब यहाँ से एक चीज़ और, करंट डिवीजन रूल आपको पता होना चाहिए। करंट डिवीजन रूल मैंने एक वीडियो बनाया है, उसमें अगर आपको नहीं मिलता प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, आपको आराम से मिल जाएगा। ठीक है, चलिए करंट डिवीजन रूल कैसे लगाते हैं। जैसे I4 में आपको करंट पता करना है तो I4, जैसे I 4 ओम में करना तो I 4 ओम में करंट जो होगी, टोटल करंट, ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कर रहा हूँ, टोटल करंट 10 एम्पियर है गुणे अपोजिट ब्रांच का रेजिस्टेंस, अपोजिट जैसे 4 ओम है, ये 4 ओम है ना, तो 4 ओम के अपोजिट में कौन सा है, 1 ओम गुणे 1 अपान टोटल रेजिस्टेंस। टोटल रेजिस्टेंस का मतलब कि 4 और 1, यानी जो रेजिस्टेंस होंगे उनको जोड़ देंगे, 4 और 1 कितना हो जाएगा 5, तो 5 से डिवाइड कर देंगे 2, तो I4 में 2 एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है। ठीक है, अब यह 2 एम्पियर की जो करंट फ्लो हो रही है I4 ओम में, 4 ओम में, वह किसके कारण हो रही है, वह हो रही है 10 एम्पियर के कारण, 10 एम्पियर के कारण हो रही है। अगर इस 10 एम्पियर के कारण हो रही है तो यहाँ पे आप नोट करके चलो कि चलो भाई मान लिया I dash बराबर हमको मिल गई 2 एम्पियर, और I dash जो है वह किसके कारण हुई, 10 एम्पियर के कारण हुई। अब दूसरा प्रोसीजर हम क्या करेंगे, इस 10 एम्पियर को मतलब जीरो करेंगे, डीएक्टिवेट करेंगे और 10 वोल्ट को हम एक्टिवेट करेंगे, यही तो। चलिए अगर हम इसको डीएक्टिवेट करते हैं तो पॉइंट यहाँ से नोट कीजिएगा कि एक करंट सोर्स को डीएक्टिवेट करने का मतलब या जीरो करने का मतलब उसको ओपन करना, उसको ओपन करना। जब भी करंट सोर्स को हम ओपन कर देते हैं तो वहाँ पे करंट क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। ठीक है, करंट क्या हो जाएगी, जीरो, और रेजिस्टेंस इनफाइनाइट हो जाता है। ठीक है, चलिए तो वहाँ की तो कोई बात ही नहीं कर रहे हैं हम, बस इतना हमें पता है कि ओपन करने पे करंट क्या हो जाएगी, जीरो। तो एक अगर जैसे कभी कभी क्वेश्चन आता है कि करंट सोर्स को हम कैसे रिप्लेस करते हैं, तो उसको ओपन सर्किट से रिप्लेस करते हैं और वोल्टेज सोर्स को हम शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस करते हैं। ठीक है, चलिए तो इसको ओपन कर दिए तो इतना इसका खेल खत्म, अब इसका कोई मतलब नहीं है, बस आपके पास यही ब्रांच दिख रही है। ठीक है, तो 10 वोल्ट जो है एक आइडियल वोल्टेज सोर्स है, इसका मतलब आइडियल वोल्टेज सोर्स है तो यह दोनों किस में अब कनेक्ट हो गए, 4 ओम और 1 ओम सीरीज में कनेक्टेड हो गए, क्योंकि इस ब्रांच से तो हमें इधर वाले से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ ये एक ब्रांच हमें दिख रही है ऐसे, तो 4 ओम और 1 ओम कनेक्टेड इन सीरीज। तो सीरीज में जो कनेक्शन होता है इसको ऐड कर देते हैं और इसको ऐड कर देते हैं, यानी कि जितने भी नंबर ऑफ रेजिस्टेंस होते हैं उनको ऐड कर देते हैं। तो ऐड कर दो, ऐड करेंगे तो 4 ओम और 1 ओम कितना हो जाएगा, 5 ओम हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 5 ओम। चलो 5 ओम हो गया ना। अब उसके बाद हमें क्या करना है, अब देखोगे कि दो ब्रांच बनेगी, जो 10 वोल्ट था ये तो अभी छोड़ दो इसको, 1 ओम और 5 ओम जो आपका वोल्ट जो मतलब सर्किट बनेगी वो यूँ बनेगी आपके पास, ये ऐसे सर्किट बनेगी, 1 ओम 5 ओम और ये 10 वोल्ट का वोल्टेज सोर्स। ठीक है, ऐसी सर्किट बनेगी। जब ऐसी सर्किट बनी तो यह 10 वोल्ट जो होगा वह पैरेलल में कनेक्टेड है, अगर वह पैरेलल में कनेक्टेड है तो यहाँ भी 10 वोल्ट होगा और यहाँ भी 10 वोल्ट होगा। क्लियर, यहाँ भी 10 वोल्ट होगा, यहाँ भी 10 वोल्ट होगा, ध्यान से देख लेना। ठीक है, क्योंकि पैरेलल में कनेक्टेड है और पैरेलल में वोल्टेज क्या होता है, सेम होता है, और सीरीज सर्किट में करंट जो होती है वह सेम होती है। ठीक है, चलिए तो 10 वोल्ट दोनों के क्रॉस होगा तो यहाँ से भी करंट कितनी होगी, यहाँ से 10 एम्पियर और इस 5 ओम से कितनी होगी, आई बराबर 5 ओम से अगर निकालेंगे तो V बटे आर, आर का मान है 5, तो 5 दूनी 10, यानी 5 ओम से कितनी करंट फ्लो हो रही है, 2 एम्पियर की। अब देखिए 10 वोल्ट के कारण भी 5 ओम में कितनी करंट आई, 2 एम्पियर। अब देखो ध्यान से कि 10 वोल्ट के कारण यहाँ पे कितनी करंट आई, 2 एम्पियर, डायरेक्शन इधर से है, डायरेक्शन इधर से है, और इस 10 एम्पियर के करंट सोर्स के कारण जो करंट फ्लो हो रही थी उसकी डायरेक्शन इधर की थी और मैग्नीट्यूड कितना था, 2 एम्पियर ही था। दोनों की डायरेक्शन देख लो अपोजिट है, अपोजिट है तो दोनों क्या हो जाएंगी, माइनस, तो 2 में से 2 जाएगा तो कितना बचेगा, 0। तो इसका आंसर जो होगा वो आंसर क्या होगा, 0 एम्पियर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, नेक्स्ट देखिए इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए कैसे है।
In the given circuit what is the voltage across the current source IS। देखो इंपॉर्टेंट है कि IS के अक्रॉस आपसे क्या पूछ रहा है, वोल्टेज सोर्स पूछ रहा है, यानी वोल्टेज पूछ रहा है कितना वोल्टेज इसके अक्रॉस बनेगा आपका। ठीक है, तो चलिए कोई बात नहीं, हम निकाल लेते हैं इसको। कैसे निकालेंगे ध्यान से देखो। 2 एम्पियर का करंट सोर्स है और इसके सीरीज में 1 ओम का रेजिस्टेंस है, कोई मतलब नहीं, यहाँ से 2 एम्पियर ही फ्लो होगी, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन यहाँ पे दो पार्ट मिल गए, इसको दो पाथ मिल गया तो कुछ करंट इधर आ जाएगी, कुछ करंट इधर आ जाएगी, यही तो। अब देखो क्या है ना, यहाँ पे अगर वोल्टेज पूछा है तो हमें क्या करना है कि यहाँ पे ऐसे लगाएं, यहाँ KVL लग जाए या फिर इस पाथ में KVL लग जाए, किसी एक पाथ में, अगर सॉरी पाथ नहीं लूप, जैसे बंद परिपथ है, उस बंद परिपथ उस लूप में हम KVL कैसे अप्लाई करें। अगर इस टाइम KVL हम अप्लाई करते हैं, जैसे यहाँ पे हमने एज्यूम कर लिया कि यहाँ का वोल्टेज V है और करंट भी यहाँ पे तो अननोन करंट है ना, यहाँ नहीं पता है करंट, दो क्वांटिटी अननोन हो जाएंगी तो हम नहीं निकाल पाएंगे। तो हमारे पास इंपॉर्टेंट ये है कि पहले इस सर्किट का हम करंट पता करें। जब इस सर्किट का करंट हमें पता हो जाएगा तो आराम से हम इस वाले लूप में KVL लगा के निकाल सकते हैं V का मान। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट पहले क्या है कि इसका हम करंट पता करें। तो 2 एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है, अगर 2 एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है तो यहाँ से गई दो पार्ट मिले। अब इस ब्रांच में कितनी करंट आएगी, फिर से current division rule. Current division rule क्या होगा, I3 ओम में निकाल रहे हैं तो I3 ओम में करंट जो निकाल रहे हैं तो टोटल करंट 2 गुणे अपोजिट ब्रांच का रेजिस्टेंस, अपोजिट ब्रांच का रेजिस्टेंस कितना 6, 6 अपान 6 अपान टोटल रेजिस्टेंस, टोटल रेजिस्टेंस कितना 3 और 6 कितना हो जाएगा 9। ठीक है, तो इसका जब वो मतलब कि कर देंगे तो 3 दूनी 6, 3 त्रिका 9, तो 2 दूनी 4, 4/3 आ जाएगा। ठीक है, 4/3 आ जाएगा आंसर। तो इस ब्रांच से जो करंट फ्लो हुई वह कितनी हुई, 4/3। चलो कोई नहीं, यहाँ से कितनी करंट फ्लो हो रही है, यहाँ से तो 2 एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है, यहाँ से 2 एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है। यहाँ का वोल्टेज हमने मान लिया, पोलरिटी ये मान लिया, क्योंकि करंट ऊपर जा रही है तो यहाँ पे हमने पोलरिटी ऐसे मान लिया, यहाँ का वोल्टेज V मैंने एज्यूम कर लिया। ठीक है, चलिए अब यहाँ से करंट ऐसे फ्लो हो रही है तो यहाँ पे प्लस होगा, यहाँ पे माइनस होगा, यहाँ पे प्लस होगा, यहाँ पे माइनस होगा, ऐसे ही तो हम पोलरिटी डिसाइड करते हैं। चलिए अब क्या करना है आपको, इस वाले पार्ट में KVL लगा देना है। KVL लगा दो बस, KVL लगाएंगे। KVL हमेशा देखो पहली पोलरिटी, जो भी पोलरिटी आपको मिल जाए वहीं से स्टार्ट कर दो। तो मैंने स्टार्ट कर दिया यहाँ से माइनस वाले, इस वाले माइनस टर्मिनल से, तो minus V plus plus V voltage, voltage के लिए 2 एम्पियर की करंट फ्लो रही इंटू 1 ओम का रेजिस्टेंस, तो यहाँ का वोल्टेज कितना हो जाएगा, V बराबर I into R, I का मान है 2, R का मान है 1, तो I का मान है 2 गुणे R का मान है 1 प्लस यहाँ पे कितना है, यहाँ पे पोलरिटी कौन सी मिली पहले प्लस, तो प्लस रेजिस्टेंस कितना 3 गुणे करंट कितनी 4/3, यहाँ पे करंट कितनी फ्लो हो रही थी 4/3 ही तो हो रही थी। चलिए 3 से 3 कैंसिल आउट हो गया, माइनस we plus 2 और 4 कितना होगा 6 बराबर 0, तो V बराबर कितना होगा 6 वोल्ट हो जाएगा, 6 वोल्ट। तो इसका जो आंसर आएगा वो आंसर कितना आएगा 6 वोल्ट आएगा। ठीक है, कैसे आया क्लियर हो गया होगा आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है in the given circuit I बराबर 1 एम्पियर फॉर IS बराबर 0, what is the value of I for IS बराबर 2 एम्पियर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको अगर आपने सॉल्यूशन कर लिया तो आप समझ जाओ मास्टर आदमी हो बिल्कुल। ठीक है, चलिए तो IS का मान क्या है, जब IS का मान 0 था, यानी जब हमने IS को क्या कर दिया था 0, तो उस टाइम पे I बराबर कितना हमको मिल रहा था 1 एम्पियर मिल रहा था। 1 एम्पियर क्यों क्वेश्चन में कहा है। उसके बाद what is the value of I for IS बराबर 2 एम्पियर, तो जब IS का मान हमने 2 रख दिया तब करंट कितनी होगी। अब ध्यान से समझो इस चीज़ को, जो बोल रहा हूँ बस ध्यान से समझो। देखो जब IS का मान 0 था, इसका मतलब जो 1 एम्पियर करंट यहाँ से फ्लो हो रही थी इस ब्रांच से, वह किसके कारण फ्लो हो रही थी, वह इस वोल्टेज के कारण फ्लो हो रही होगी। यही तो भाई देखो, और तो कोई है नहीं जो करंट फ्लो करवा सके, क्योंकि IS को तो आपने 0 कर दिया था। जब IS को 0 कर दिया तो I का मान 1 एम्पियर आया कहाँ से, ध्यान से समझो कहाँ से आया होगा, इस वोल्टेज सोर्स से आया होगा, यही तो है जो करंट फ्लो करवा सकता था। तब इस वोल्टेज सोर्स के कारण I का मान कितना आ गया था 1 एम्पियर। लेकिन जब हमने IS का मान क्या कर दिया था 2, तब I का मान क्या होगा ये पूछ रहा है आपसे। तो ध्यान रहे सुपर पोजिशन थ्योरम में हम क्या करते हैं कि पहले एक सोर्स को क्या करते थे 0, फिर दूसरे सोर्स को 0 करते थे। अरे मेरे भाई, जब हमने IS को 0 कर दिया था तो यहाँ पे 1 एम्पियर आ गया था, तो दूसरी कंडीशन में जब IS का मान 2 दे दिया है तो इसको हमको 0 करना पड़ेगा ना, वोल्टेज को क्या करना पड़ेगा 0। तो V का मान अगर 0 करेंगे तो इसको क्या करना पड़ेगा शॉर्ट, इसको क्या करना पड़ेगा शॉर्ट। जब हमने इसको शॉर्ट कर दिया तो ये ब्रांच हमारी शॉर्ट हो गई। जब ये ब्रांच शॉर्ट हो गई तो ये 1 ओम कह रहा भाई मैं भी शॉर्ट हो जाऊंगा, ये भी क्या हो गया शॉर्ट हो गया। अगर ये शॉर्ट हो गया, शॉर्ट हो गया, चलो भैया ये शॉर्ट हो गए। अब देखिए आपके पास कौन सी ब्रांच बची है, सिर्फ ये ब्रांच बची, इससे कोई मतलब नहीं है आपको। ठीक है, चलिए तो IS का मान कितना है 2, IS का मान 2 दे दिया है ना, तो कितनी करंट फ्लो होगी, एक 1 ओम का रेजिस्टेंस, एक 1 ओम का, दोनों पैरेलल में कनेक्टेड है क्योंकि यहाँ से करंट डिवाइड होगी, तो 1 ohm 1 ohm, resistance same है तो करंट भी सेम डिवाइड होगी। क्लियर है ना, अगर रेजिस्टेंस सेम है तो करंट भी सेम डिवाइड होगी। तो 1 ओम है 1 ओम है, तो यहाँ से 1 एम्पियर आएगी और यहाँ से 1 एम्पियर उधर जाएगी। ठीक है, 1 एम्पियर इधर जाएगी और 1 एम्पियर इधर आएगी। ठीक है, तो यहाँ कितनी करंट आ गई 1 एम्पियर, यहाँ कितनी करंट आई 1 एम्पियर आई। ठीक है, अब ध्यान से समझो, पहले कितना आई का मान था 1 एम्पियर, डायरेक्शन किधर थी इधर ही, अब फिर 1 एम्पियर है, लेकिन इस टाइम भी डायरेक्शन किधर है, इधर ही है। तो आई का मान क्या होगा, पहले था 1 एम्पियर, फिर बाद में फिर 1 एम्पियर फ्लो हो रही, तो टोटल कितनी करंट फ्लो हो गई, 2 एम्पियर ना। ध्यान समझो यार, इस वोल्टेज सोर्स के कारण 1 एम्पियर, इस करंट सोर्स के कारण 1 एम्पियर, तो दोनों के कारण कितनी होगी, 2 एम्पियर। क्लियर। तो यहाँ से कितनी करंट फ्लो होगी, 2 एम्पियर की करंट फ्लो होगी। तो आंसर आपका क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अगर, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके सामने, देखिए ध्यान से क्वेश्चन देखिए। In the circuit shown below what is the voltage across 5 ohm resistor. इस 5 ओम रजिस्टर के अक्रॉस आपसे वोल्टेज पूछ रहा है, तो वोल्टेज आप कैसे निकालोगे? अब देखो ध्यान से यार, यहाँ से देखो, बहुत बहुत ध्यान से एकदम देखिए, क्वेश्चन बहुत आसान है, बस देखने में बड़ा लग रहा है, बाकी क्वेश्चन आसान है। एक 110 एम्पियर का करंट सोर्स है, एक 176 एम्पियर का करंट सोर्स है, ठीक है। और इनके पैरेलल में क्या है, रेजिस्टेंस है। तो एक प्रैक्टिकल करंट सोर्स को हम कैसे कहते हैं कि एक प्रैक्टिकल करंट सोर्स के पैरेलल में रेजिस्टेंस होता है और एक प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स के सीरीज में रेजिस्टेंस होता है। एक प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स को आप कन्वर्ट कर सकते हो करंट सोर्स में, एक प्रैक्टिकल करंट सोर्स को आप कन्वर्ट कर सकते हो वोल्टेज सोर्स में। क्लियर? याद रहे मैं क्या बोल रहा हूँ, प्रैक्टिकल। तो जब प्रैक्टिकल होगा तभी आप उसको कन्वर्ट कर सकते हो, अगर वह प्रैक्टिकल नहीं है तो आप उसको कन्वर्ट नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो भाई प्रैक्टिकल दिख रहा है क्योंकि इसके पैरेलल में रेजिस्टेंस है, यह भी प्रैक्टिकल दिख रहा है क्योंकि इसके पैरेलल में रेजिस्टेंस है। तो भाई मैं क्यों ना ऐसा करूं कि इनको चेंज कर लूं। चलो भाई मैं चेंज कर देता हूं इनको वोल्टेज सोर्स के फॉर्म में। देखिए 176 एम्पियर है, तो वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट करने से पहले पहले V का मान निकालते हैं। V बराबर I into R। I का मान कितना है 176 गुणे 7, R का मान तो 7 है, तो गुणा करेंगे तो 7 6 42, 7 7 49, 53, 7 1 कम 7 4 5 12, तो 1232 वोल्ट आ गया आपका। यहाँ का जो वोल्टेज मिलेगा 1232 वोल्ट मिलेगा। चलिए बात करते हैं अभी हम और भी। 110 एम्पियर को जब कन्वर्ट करेंगे वोल्टेज सोर्स में तो V बराबर I into R, I का मान है 110 गुणे 10, तो डिवाइड मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 1100। क्लियर? तो दो वोल्टेज सोर्स, यानी इस साइड का भी वोल्टेज सोर्स हमें पता चल गया और इस साइड का भी वोल्टेज सोर्स पता चल गया। अब बात आती है इस रेजिस्टेंस की और इस रेजिस्टेंस की। तो भाई जब भी वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट करते हैं तो एक वोल्टेज सोर्स का जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है वह किस में होता है, सीरीज में। अभी तो ये पैरेलल में था, लेकिन जब वोल्टेज सोर्स में बदल देंगे तो इसको किस में कनेक्ट कर देंगे, सीरीज में कनेक्ट कर देंगे, और इसे भी सीरीज में कनेक्ट कर देंगे। चलो हम कनेक्ट कर रहे हैं, एक ये हो गया आपका वोल्टेज सोर्स, ये रेजिस्टेंस, कौन सा वाला रेजिस्टेंस, ये 7 ओम, और इसकी वैल्यू में किसी भी प्रकार का चेंजेस नहीं होगा, ठीक है। जब भी हम वोल्टेज सोर्स से करंट सोर्स में या फिर करंट सोर्स से वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट करते हैं तब रेजिस्टेंस के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है, ठीक है। चलिए ये 5 ओम लगा है, 5 ओम भी सीरीज में आ जाएगा, 5 ओम सीरीज में आ गया, फिर ये 10 ओम भी सीरीज में आ गया, ठीक है। अब यहाँ का जो वोल्टेज सोर्स बनेगा वह कितना बनेगा, ठीक। यहाँ का आपका था 1100 वोल्ट, यहाँ का था 1232 वोल्ट, यही तो था। चलिए ये आपका 7 ओम, ये 5 ओम और ये 10 ओम। चलो भाई यहाँ से तो करंट सेम जाएगी क्योंकि अब तो सीरीज में कनेक्ट हो गए, तो 7 5 12 10 22, तो टोटल रेजिस्टेंस आपके पास कितना मिल गया, 7 है, 5 है, 10 है, तो टोटल रेजिस्टेंस आपको मिल गया 22 ओम, ठीक। अगर यार ध्यान से सोचो, इसी 5 ओम के अक्रॉस वोल्टेज पूछा था, अगर यहाँ से आप करंट का पता कर लो तो यहाँ पे वोल्टेज को बता सकते थे, क्योंकि V बराबर I into R से वोल्टेज आप बता सकते थे। क्लियर। तो वोल्टेज का पता करेंगे जब हमें करंट पता होगी, जब हमें करंट पता होगी, या फिर नहीं उससे भी नहीं होता तो वोल्टेज डिवीजन रूल लगा दो, ठीक है। वोल्टेज डिवीजन रूल सिंपल है, देखो 1232 है, ये 1100 है, तो 1232 1100, एक इधर से इसकी पोलरिटी देखो दोनों की पोलरिटी सेम डायरेक्शन में है, इसका मतलब ये दोनों क्या हो जाएंगे, दोनों क्या हो जाएंगे। जैसे देखो ये इधर से सोच रहा है कि मैं करंट भेजूं, ये इधर से सोच रहा है कि मैं करंट भेजूं, ठीक है। तो जो बड़ा होगा वह छोटा वाला माइनस कर देगा, ठीक है, क्योंकि पोलरिटी दोनों की एक ही साइड यानी कि अपोजिट पोलरिटी है। देखो अपोजिट पोलरिटी का मतलब कि ये पॉजिटिव है, ये निगेटिव है, लेकिन इसका सेकंड पहले पॉजिटिव फिर निगेटिव आ रहा है, इसका पहले निगेटिव आया फिर पॉजिटिव आया, लेकिन इसमें पहले पॉजिटिव आया फिर निगेटिव आ रहा है, तो अपोजिट पोलरिटी हो गई ना, तो अपोजिट पोलरिटी में माइनस हो जाता है। तो माइनस करेंगे 1232 में से 1100, तो हमारे पास बचेगा 132, 132 बचेगा, ठीक है। तो उस टाइम जो हमारा फिगर बनेगा वह फिगर हमारे पास आएगा ये से, ठीक, ऐसे फिगर बन के आएगा 132, ये 7 ओम 5 ओम 10 ओम। इस 5 वोल्ट के मतलब 5 ओम के अक्रॉस वोल्टेज पूछा है तो वोल्टेज डिवीजन रूल लगा दो ना, voltage division rule, voltage division rule भी यहाँ से समझ लो कैसे होता है। तो V5 पूछा है तो इसके अक्रॉस निकालने के लिए टोटल वोल्टेज हमारा 132 है। चलिए मिटा के करूँ, ठीक है ना, मिटा के कर रहा हूँ। तो V बराबर V5 बराबर टोटल वोल्टेज आपका कितना था 132 गुणे जिसके अक्रॉस वोल्टेज निकाल रहे हैं, जिसके किसके अक्रॉस निकाल रहे हैं 5 ओम के, तो 5 अपान टोटल रेजिस्टेंस, तो टोटल कितना है 22, 22 ही तो है, जोड़ेंगे 7 ओम 5 ओम 12 10 ओम जोड़ेंगे तो कितना होगा 22 होगा। चलिए तो इसको हम डिवाइड कर देते हैं 22 से, तो अगर 22 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा 22 छक्का 132 से 6 आएगा, तो V5 का मान आ जाएगा 5 छक्का 30, तो टोटल वोल्टेज कितना आ गया 5 ओम के अक्रॉस 30 वोल्ट आ गया। तो आंसर कितना हो गया आपका 30 वोल्ट होगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट था, फिगर आपने ड्रॉ कर लिया तो बहुत आराम से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, For the circuit shown in the figure the current I is given by. अब देखिए यह करंट जो आई है वह क्या होगी, फिर से सुपरपोजिशन थ्योरम। देखो मैं इस क्वेश्चन को बस अब जल्दी जल्दी सॉल्व कर दे रहा हूँ, आप बस फटाफट सॉल्व कर लो, क्योंकि अब मैंने बता दिया, अब आपको सॉल्व करना। चलिए, तो मैंने क्या किया, मैं क्या कर रहा हूँ कि पहले एक सोर्स को एक्टिवेट कर रहा हूँ। चलिए मैंने इसको एक्टिवेट किया, इसे डीएक्टिवेट किया। तो डीएक्टिवेट अगर किया तो यह शॉर्ट हो जाएगा, वोल्टेज सोर्स से शॉर्ट हो जाएगा, तो उसके साथ ये भी शॉर्ट हो जाएगा। चलो भाई ये भी शॉर्ट हो गया। जब ये शॉर्ट हो गया तो करंट 6 एम्पियर जो जाएगी यहाँ से जाएगी, यहाँ से जाएगी तो दो पार्ट में डिवाइड होगी, इधर और इधर। ये शॉर्ट हो गया है तो करंट फिर इधर से इधर इससे फ्लो हो जाएगी, तो 2 ओम 1 ओम इन दो पार्ट में डिवाइड होगी। इस 2 ओम में आपको करंट बताना है, तो टोटल करंट I2 निकालेंगे हम, जब I2 ओम तो 6 टोटल करंट अपान सॉरी 6 गुणे अपोजिट ब्रांच का रेजिस्टेंस 1 अपान टोटल रेजिस्टेंस, तो 1 और 2 कितना होगा 3, तो 3 दूनी 6, तो कितना होगा 2 एम्पियर। यानी यहाँ से कितनी करंट गई, इस 6 एम्पियर के कारण यहाँ से करंट गई 2 एम्पियर, यहाँ से 2 एम्पियर की करंट गई। अब इस 3 वोल्ट के कारण हम देखते हैं, इसको हम क्या करेंगे, इसको अब ओपन कर देंगे। अगर इसको ओपन कर दिए तो ये 4 ओम ओपन हो गया, इससे कोई अब मतलब नहीं, ये पूरी मतलब पूरा ये खत्म हो गई, ये सर्किट ही खत्म हो गई। हमारे पास ये बचा है, ये बचा है। तो 3 वोल्ट जो है एक आइडियल वोल्टेज सोर्स है। अगर एक आइडियल वोल्टेज सोर्स है तो इसके अक्रॉस भी कितना होगा 3 वोल्ट, और इसके अक्रॉस भी कितना, यानी इस ब्रांच से लेके यहाँ तक कितना होगा 3 वोल्ट ही होगा, क्योंकि यह दोनों किस में कनेक्टेड है, सीरीज में ना। अब इधर वाले से तो कोई मतलब नहीं है, तो 2 और 1 कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा। चलिए तो ये 3 हो गया, तो जो 3 वोल्ट होगा यह 3 वोल्ट इसके अक्रॉस भी होगा और यहाँ से लेके यहाँ तक भी होगा 3 वोल्ट। तो आपको इस 2 ओम में बताना है। तो भाई जब 3 वोल्ट है, देखो ध्यान से, इसको तो ख़त्म कर दिए हैं, ये 3 ओम है, तो यहाँ भी 3 वोल्ट होगा, तो यहाँ इस ब्रांच में कितनी करंट फ्लो होगी, इस ब्रांच में करंट फ्लो होगी I बराबर V बटे are, V का मान है 3 एंड are का मान 1 और 2 कितना होगा 3 होगा, तो आपके पास कितना होगा 1 एम्पियर होगी। कितनी होगी, 1 एम्पियर होगी फ्लो। चलिए तो इस 3 वोल्ट के कारण इस ब्रांच में जो करंट फ्लो हो रही है वह 1 एम्पियर है, और ये 6 एम्पियर के कारण जो करंट फ्लो हो रही है वह 2 एम्पियर है। तो 2 एम्पियर और 1 एम्पियर अपोजिट डायरेक्शन, तो दोनों माइनस हो जाएगा, तो 2 में से 1 जाएगा तो कितना बचेगा 1 एम्पियर बचेगा, और 1 एम्पियर उसकी डायरेक्शन किधर होगी, इधर की होगी। ठीक है, ध्यान रहे डायरेक्शन नोट करना है कि आपको इधर ही डायरेक्शन में फ्लो होगी। तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, इंपॉर्टेंट है, आपसे पावर पूछा है, तो चलो कोई बात नहीं भाई, पावर पूछा है तो पावर पूछ लें, हमसे कोई वो नहीं है। चलिए देखिए, for the circuit given in the figure the power delivered by the 2 volt source is given by.
अरे यार सिंपल है ना, इस 2 वोल्ट के कारण आपसे पावर पूछ रहा है कितनी पावर फ्लो होगी। अरे मेरे भाई ये जो 1 एम्पियर का करंट सोर्स है, 1 एम्पियर का करंट सोर्स यहाँ से आ जाएगा 1 एम्पियर, क्योंकि इससे तो हमें कोई मतलब नहीं है। यहाँ से कितनी करंट आएगी, 1 एम्पियर ही तो आएगी। 1 एम्पियर अगर आ गई तो वोल्टेज कितना इसके अक्रॉस लगा हुआ है, इसके अक्रॉस जो वोल्टेज लगा हुआ है 2 वोल्ट लगा हुआ है, और करंट कितनी आ रही है 1 एम्पियर। ध्यान से देखो ना, करंट कितनी आ रही है, 1 एम्पियर आ रही है, और वोल्टेज कितना लगा हुआ 2 वोल्ट। तो बस पावर पूछा है, पावर वो भी एक्टिव वाट में दिया है सारा ऑप्शन, तो एक्टिव पावर पूछा है तो P बराबर होगा V into I, और V का मान दिया है आपका 2 गुणे I का मान दिया है 1, तो 2 वाट हो जाएगा, 2 वाट। ठीक है, तो आपका जो आंसर होगा option number B correct answer होगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। ठीक है, ओके, thank you.